तो हम थोड़ा सा तुमको लिम्फोसाइट के बारे में बता दें, जो हमारे शरीर के डिफेंस सिस्टम में पार्टिसिपेट करती है। ध्यान करो, जिस दिन ब्लड पढ़ाया था तो उस दिन कहा था कि ब्लड में प्लाज्मा के साथ साथ बहुत सारी सेल्स पाई जाती थी, फॉर्म्ड एलिमेंट पाए जाते थे, जैसे आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स। ये अलग बात है कि बोला था कि आरबीसी का सबसे बड़ा रोल O2 CO2 के ट्रांसपोर्टेशन में होता था, प्लेटलेट्स का रोल, अ, ब्लड क्लॉटिंग में होता था, लेकिन डब्ल्यूबीसी का रोल डायरेक्टली इनडायरेक्टली शरीर की सुरक्षा में होता था, डिफेंस में होता था। उसी समय हमने बताया था कि इओसिनोफिल्स एलर्जिक रिएक्शन में, बेसोफिल्स इंफ्लेमेटरी रिएक्शंस में भाग लेती हैं, न्यूट्रोफिल मोनोसाइट लोकल लेवल पे सुरक्षा देती है, पुलिस की तरह काम करती हैं, अर्थात most active phagocytic cell of blood बताई। लेकिन फिर लिम्फोसाइट क्या है? ये शरीर के सैनिक है, ये पुलिस नहीं, सैनिक है, आर्मी है। ये हमारे शरीर को सुरक्षा देती है, सबसे आखिरी चरण की, थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस। अब ये first line, second line, third line क्या होता है, हर चीज अभी नहीं बताई जा सकती। तो इनको शरीर के सैनिक समझो, ये सबसे आखिरी चरण की सुरक्षा देते हैं, लास्ट स्टेप की सुरक्षा देते हैं उनको सैनिक। चलो इनके बारे में दो शब्द बोल लेते हैं, हम लोग बात करते हैं। अच्छा, हमने तो बताया कि कोई बच्चा पैदा हो और तुरंत उसको बंदूक नहीं पकड़ा दी जाती कि जाओ बॉर्डर जाओ और हमें हमारे देश को सुरक्षा दो। पहले सैनिक स्कूल में पढ़ना पड़ता है, ट्रेनिंग दी जाती है, प्रोग्रामिंग की जाती है, समा-, सिखाया जाता है कि दुश्मन से लड़ना कैसे। तो इसी के बेस पर कि इन लिम्फोसाइट की ट्रेनिंग आखिर प्रोग्रामिंग हुई कहां। अगर इस सैनिक स्कूल का नाम है थाइमस ग्लैंड, अर्थात लिम्फोसाइट बनी और उनकी ट्रेनिंग हुई थाइमस ग्लैंड में, तो था माने थाइमस ग्लैंड, था माने थल सेना, और था माने लगता है टी लिम्फोसाइट। तो जो थाइमस ग्लैंड में जिनकी प्रोग्रामिंग होती है उनको सिखाया जाता है कि तुमको दुश्मन से लड़ना है थल सेना की तरह, और फिर जो सैनिक ट्रेंड होके आते हैं उन्हीं का नाम रख दिया जाता है टी लिम्फोसाइट। और बा माने बोन मैरो, बा माने वायुसेना, बा माने बी लिम्फोसाइट। जिन लिम्फोसाइट्स की ट्रेनिंग या प्रोग्रामिंग बोन मैरो में होती है उनको सिखाया जाता है कि तुमको दुश्मन से वायुसेना की तरह लड़ाई लड़नी है, और फिर ट्रेनिंग के बाद उन्हीं सैनिकों का नाम बन जाता है बी लिम्फोसाइट। हालांकि हम तुम्हें बताएं, पहली बार बी शब्द बोन मैरो से नहीं लिया गया था, बर्सा ऑफ फैब्रिशियस से लिया गया था। कोई बात नहीं, तुम्हारे सिलेबस में नहीं है। अच्छा, अंतर क्या है थल सेना के युद्ध में, वायुसेना के युद्ध में? तो तुम भी जानते हो, जैसे तुमने महाभारत के युद्ध देखा हो या बाहुबली पिक्चर में भी युद्ध देखा हो, वो थल सेना के युद्ध थे। उसमें डायरेक्ट दुश्मन से हमारा सैनिक लड़ता है, नतीजा लड़ाई जल्दी खत्म नहीं हो पाती, ज्यादा वक्त लग जाता है। थल सेना में से बॉडी सेल्स अर्थात टी लिम्फोसाइट एंटीजन से डायरेक्ट लड़ाई लड़ती है। लिम्फोसाइट मत बोलना, सेल है, इसीलिए टी लिम्फोसाइट जब हमें सुरक्षा देती है तो उसको सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी कहते हैं, क्योंकि सेल डायरेक्ट भाग लेती है, लिम्फोसाइट डायरेक्ट भाग लेती है। और वायुसेना कैसे युद्ध लड़ती है? हिरोशिमा नागासाकी का नाम सुना?
डायरेक्ट फाइटर जेट से आया और उसने ऊपर से बम डाल दिया हिरोशिमा स्वाहा, अगले बम से नागासाकी स्वाहा। ये जो बारूद के बम होते हैं, वायुसेना में सैनिक डायरेक्ट उतर के दुश्मन के पेट में तलवार नहीं भोंकता है, ऊपर से बम डाल देता है और पूरा का पूरा देश स्वाहा हो जाता है। समझ पाए? बस अंतर ये होता है कि जो अब, अब वैसे सेना होती है वो बारूद के बम डालती है, और जो हमारे शरीर की सेना होती है बी लिम्फोसाइट होती है, ये लिक्विड बम डालते हैं। उस लिक्विड बम को कहते हैं एंटीबॉडी। और जो लिक्विड को ह्यूमर भी कहते हैं, ध्यान करो आंख में एक्वस ह्यूमर, विट्रियस ह्यूमर, उसी से याद रहेगा कि बी लिम्फोसाइट हमको जो सुरक्षा देते हैं, देती हैं, उसको ह्यूमोरल इम्यूनिटी कहते हैं, क्योंकि बम ये लिक्विड बम है, एंटीबॉडी कहते हैं इन बम को। और जो थल सेना सुरक्षा देती है उसको सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी कहते हैं। अब बात यह है कि किन, किस प्रकार के दुश्मन से युद्ध लड़ेगी थल सेना, किस प्रकार के दुश्मन से युद्ध लड़ेगी वायुसेना। तो हम तुमसे कहा करते हैं कि जो डिजीजेज स्लो प्रोग्रेसिव होती है, जैसे ट्यूबरकुलोसिस का नाम सुनाओ, कोई टीबी का मरीज आता है, उससे पूछो बाबा क्या दिक्कत है, डॉक्टर साहब खांसी में खून आ रहा है। कब से आ रहा है? पंद्रह दिन से आ रहा है। लो भैया पंद्रह दिन से खून आ रहा है, आज आ रहा है। खांसी कब से आ रही? खांसी तो चार साल से आ रही। ए भगवान, बीड़ी पीते हो? हाँ पीते। कब से? पंद्रह साल से। अब सोचो जो बंदा पंद्रह साल से बीड़ी पी रहा है, छह साल से खांसी आ रही, फेफड़े आधे गल गए होंगे। इसका मतलब जब माइकोबैक्टीरियम और बॉडी की लिम्फोसाइट बीच लड़ाई हो रही होगी, कितने लंबे समय से हो रही लड़ाई। तो इस तरह से जो धीरे धीरे बरसों बीमारियां चलती रहती हैं, उनसे लड़ाई लड़ती है थल सेना। लेप्रोसी का नाम सुना, ट्यूबरकुलोसिस का नाम सुना, एड्स का नाम सुना, ये बीमारियां एक आध दिन की नहीं होती, बरसों बरस चलती। और अगर तुमने कॉमन कोल्ड का नाम सुना, जुकाम, अभी नाक गीली होगी, अभी एक दो छींक आएगी, घर तक जाओगे भयानक बुखार जुकाम शुरू हो जाता है, अगले चार पांच दिन में बीमारी बिल्कुल ठीक। इसका मतलब यह हुआ जितनी तेज बीमारी ग्रो कर रही थी उससे ज्यादा तेज हमारी सेना ने पैथोजन के ऊपर कब्जा कर लिया और बीमारी को रोक दिया। तो इस तरह से फास्ट प्रोग्रेसिव डिजीज से हमें सुरक्षा देती है वायुसेना और स्लो प्रोग्रेसिव डिजीज से सुरक्षा देती है थल सेना। अब ये जो वायुसेना सुरक्षा देती है, इसमें ये बम इस्तेमाल करती है, उनको कहते हैं एंटीबॉडी। क्या कहते हैं? एंटीबॉडी। ये एंटीबॉडी किसी दिन बताएंगे, पांच प्रकार की होती है। कितने प्रकार की होती है? पांच प्रकार की होती है। हम तुम्हें बताएं, हम एक पिक्चर देखने गए थे, डी कंपनी। उन लोगों का मुख्य काम था मर्डर करना, लेकिन वो कहते थे गेम बजाने जा रहे, गेम बजाने। और हमने वहीं से फार्मूला बना लिया कि डी कंपनी का मुख्य काम है दुश्मन का गेम बजाना। क्या? दुश्मन का गेम बजाना। अर्थात जो बम होते हैं, एंटीबॉडी होती है, वो पांच प्रकार की होती हैं। नंबर एक एंटीबॉडी जी, नंबर दो एंटीबॉडी ए, नंबर अगला एंटीबॉडी एम, नंबर अगला एंटीबॉडी ई और नेक्स्ट है एंटीबॉडी डी। इस तरह से हमारे शरीर में पांच प्रकार की एंटीबॉडी होती है। हालांकि दो शब्द बता दें इनके बारे में भी। देखो, जैसे वैसे तो हम तुमसे कहा करते हैं कि हम लोग अगर मम्मी की गोद में लेट जाएं तो बड़े सुरक्षित महसूस करते हैं, और होते भी सुरक्षित है। महसूस क्या करना भाई, मम्मी की जब तक हैं तब तक हमारे ऊपर आंच नहीं आ सकती है, कोई नुकसान नहीं हो सकता। और सोचो हम लोग मम्मी के पेट में अंदर हो तो कितने सुरक्षित ना। तो हम तुम्हें बताएं कि मान लो हम लोग मम्मी के पेट के अंदर हैं और हम तुम्हें बताएंगे कि हम मम्मी के पेट में जब होते हैं तो किसी थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर, किसी कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर से जुड़े रहते हैं, जिसको कहते हैं अम्बिलिकल कॉर्ड। और वैसे तो ये मायोमेट्रियम होती है, लेकिन चूंकि जगह नहीं है तो हम यहीं पर ब्लड वेसल्स बना ले रहे हैं इसे समझाने के लिए। मत सोचना कि मायोमेट्रियम में ब्लड वेसल्स होती नहीं होती है, समझाने के लिए। और हम तुम्हें बताएंगे कि मम्मी का टिश्यू और बच्चे का टिश्यू मिलकर प्लेसेंटा बनाते हैं। इसी प्लेसेंटा के थ्रू मम्मी के ब्लड में से निकलकर ग्लूकोज बच्चे में आ जाती है। इसी प्लेसेंटा के थ्रू ग्लूकोज निकल के बच्चे में आ जाती है। इसी प्लेसेंटा के थ्रू हमारी यूरिया मम्मी को चली जाती है। सारा एक्सचेंज इसी प्लेसेंटा के थ्रू होता है। बच्चे के ब्लड और मम्मी के ब्लड कभी मिक्स नहीं होते। लेकिन हम ये कहना चाहते थे कि जैसे ऐसे तो हम मम्मी की गोद में ही बहुत सुरक्षित हैं, लेकिन सोचो मम्मी के पेट में आ गए तब तो कितने सुरक्षित होंगे, बहुत सुरक्षित होते हैं। लेकिन फिर भी मम्मी सोचती हैं, भगवान ने सोचा कि मान लो ठीक है मम्मी के पेट में हमें कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन मान लो कहीं ऐसा न हो जाए मम्मी को ही कोई ऐसी बीमारी हो जाए जिसका पैथोजन बच्चे को, प्लेसेंटा को क्रॉस करते हुए बच्चे में आ जाएगा, तो तो क्या होता है, मम्मी तुरंत हमको एक तमंचा दे देती हैं, ऐसा लगता है बंदूक पकड़ा देती है कि दुश्मन आए तो गोली मार देना। इस तरह से हम लोगों के इनमें से जो फर्स्ट एंटीबॉडी होती है, जिसको एंटीबॉडी जी कहते हैं, ये डायरेक्ट कहां से मिलती है? प्लेसेंटा से मिलती है। पक्का। अब मान लो हमारा जन्म हो गया, हम बाहर आ गए शरीर से, तो तुम जानते हो दुनिया के सारे बच्चे आईसीयू में ही पैदा नहीं होते, कुछ स्लम्स में भी पैदा होते हैं, है ना, झोपड़पट्टी में भी पैदा होते हैं, आसपास कूड़े का ढेर है, ना जाने कितने बैक्टीरिया होने का चांस है। तो जैसे ही शरीर से बाहर आए, हमारे ऊपर बैक्टीरिया का हमला दुगना होने का चांस हो गया। पता तुम्हें? अब मम्मी हमको दो दो तमंचा पकड़ा देंगी कि बेटा दोनों हाथों से गोली चलाना, दुश्मन को जान से मार देना। और उस दूसरे तमंचा का नाम है एंटीबॉडी जी, एंटीबॉडी ए। कहां से मिलता है? तुमने देखा होगा जैसे ही बच्चा पैदा होता है, साफ सुफ करने के बाद तुरंत उसकी मां को लौटा दिया जाता है कि पहले उसको स्तनपान करा दो, ब्रेस्ट फीडिंग करा दो।
और अस्पताल में लिखा हुआ रहता है माँ का पहला दूध बच्चे के लिए अमृत का काम करता है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर एंटीबॉडी ए बहुत ज्यादा होती है, वो रिच इन एंटीबॉडी ए होता है। हम तो गांव में देखा है लोग भैंस का, गाय का दूध, कुछ दिनों का शुरू का दूध जो होता है उसमें गुड़ डाल के उसको किसी खास उसमें चीज बदल के पूरे खानदान में बंटवा देते हैं ताकि हमारे खानदान के सारे लड़के बीमारियों से लड़ने के लायक हो जाए ना। गाय ने अपने बच्चे के लिए एंटीबॉडी दी दूध में और हम लोग छीन लिए, अपने बच्चों को पिला दिया। तो इस तरह से बड़ा अच्छा सवाल है कि एंटीबॉडी तो पांच प्रकार की होती हैं, लेकिन हमको मम्मी के प्लेसेंटा से डायरेक्ट मिल जाती है कौन सी एंटीबॉडी चाहिए। और जो मदर्स मिल्क होता है, जो शुरुआत का मिल्क होता है उसको कोलोस्ट्रम कहते हैं, मम्मी के दूध से मिलती है कौन सी, तो हमको विटामिन ए मिलती है। इसके बाद हमारा शरीर खुद भी बनाने लगता है। तो पांच प्रकार की एंटीबॉडी होती है, पक्का। तो चलो हमने थोड़ा सा हिंट दिया तुम्हें एंटीबॉडी के बारे में और लिम्फोसाइट के फंक्शनिंग के बारे में, ठीक है ना। बस।